नमस्कार साथियों, आपका हमारे YouTube channel JUGAL TECHNICAL में हार्दिक स्वागत है। मैं जुगल राठौड़। साथ ही इस वीडियो में हम बात करेंगे Shala darpan पर कक्षा एक से बारह जो स्टूडेंट की उपस्थिति होती है, यानी कि जो monthly attendance होती है, मासिक उपस्थिति होती है, वो ऑनलाइन करनी होती है। यानी कि आप Shala darpan पर ऑनलाइन जो मासिक कार्य दिवस की एंट्री करनी हो या विद्यार्थी की मासिक उपस्थिति दर्ज करनी हो तो किस प्रकार करनी है, इसको लेकर पूरी जानकारी क्या है मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो कंप्लीट पूरा वीडियो देखिए और आप हमारे चैनल पर नए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर ज़रूर क्लिक करें, क्योंकि ऐसी ही लेटेस्ट जानकारी मैं आपको लगातार देता रहता हूं। तो शुरू करते हैं।
तो देखिए साथियों, सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको Shala darpan जो स्कूल लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको Shala darpan का जो इंटरफेस है इस प्रकार नज़र आता है। यहाँ पर आप देखेंगे जो आपको स्टूडेंट की उपस्थिति दर्ज करनी है, इसके लिए आपको यहाँ पर विद्यार्थी वाले ऑप्शन में जाना है। जब आप विद्यार्थी वाले ऑप्शन में जाते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको जो उपस्थिति दर्ज करनी है इसके लिए आपको ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे तो विद्यार्थी की जो मासिक उपस्थिति प्रविष्टि करनी है, यानी कि जो महीना होने के बाद आपकी जो स्टूडेंट की उपस्थिति बनती है वो आपको ऑनलाइन करनी होती है। तो जो विद्यार्थी मासिक उपस्थिति प्रविष्टि करनी है इसी ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब देखिए जैसे आपने यहाँ पर क्लिक किया तो यहाँ पर देखिए student wise monthly attendance entry का ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पर आपको सबसे पहले सेशन जो है सेलेक्ट करना होता है। सेशन यहाँ पर सभी दे रखे हैं। अभी जो करंट सेशन तेईस चौबीस चल रहा है हम इसकी बात कर रहे हैं। जो भी सेशन आप सेलेक्ट कर ले, तेईस चौबीस जैसे मैं बात कर लेता हूँ। क्लास की बात करें तो सभी कक्षाओं की एंट्री आपको करनी है। मैं यहाँ पर उदाहरण के रूप में आपको एक कक्षा का बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए मैं क्लास फोर की बात कर लेता हूँ। इसके बाद आपको सेक्शन सेलेक्ट करना है। ए बी सी जो भी सेक्शन है आपके विद्यालय में चलता है। जैसे मान लीजिए मेरे विद्यालय में अभी एक ही सेक्शन है, हो सकता है आपके विद्यालय में ए बी दो तीन सेक्शन हो तो वो जो भी है उसकी एंट्री आपको करनी होती है। माह की बात करें तो आपको जो भी सेशन है जैसे तेईस चौबीस है और जब मई से जैसे कि ये जून या मई तक अप्रैल तक ये सेशन शुरू होता है तो आपको मई से अप्रैल तक इसकी एंट्री करनी होती है। तो जैसे मान लीजिए मैं अप्रैल की बात कर लेता हूँ कि अप्रैल मंथ की मुझे एंट्री करनी है, सभी महीनों की आपको एंट्री करनी है मई से अप्रैल तक। तो यहाँ पर उपस्थिति दर्ज करें पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने हो सकता है इस प्रकार की जो है समस्या आ जाए। देखिए यहाँ पर जरूरी सूचना है कि अभी तक विद्यालय के छात्रों की कक्षा चार और अप्रैल माह की अधिकतम कार्य दिवस की प्रविष्टि नहीं हुई है। छात्रों की उपस्थिति लेने से पहले छात्रों की अधिकतम कार्य दिवस की प्रविष्टि करें और उसके बाद ही छात्रों की उपस्थिति संभव है। यानी कि यहाँ पर ये एक प्रॉब्लम है कि हमने जो अप्रैल माह है इसके कार्य दिवसों की एंट्री नहीं किए हैं, इस कारण हम यहाँ पर जो अप्रैल माह है इसकी एंट्री नहीं कर पा रहे हैं, यानी कि ये समस्या आपके हर महीने में आ सकती है। ये कब आएगी? जब आप यहाँ पर सभी महीनों की कार्य दिवस की प्रविष्टि नहीं करेंगे तब तक आप यहाँ पर उपस्थिति दर्ज नहीं कर सकते। इसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ से इसको ओके करके हटा देना है और यहाँ पर जाएंगे आप तो ये देखिए ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने आ जाता है class wise monthly total working days entry. ये ऑप्शन आपको कहाँ मिलेगा, तो इसके लिए आपको यहाँ पर विद्यालय वाला ऑप्शन नज़र आता है, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आपने विद्यालय वाले ऑप्शन पर क्लिक किया तो यहाँ पर आपको ये ऑप्शन नीचे मिल जाता है। देखिए विद्यालय वाले ऑप्शन में आप जाएंगे तो कक्षावार कुल मासिक कार्य दिवस प्रविष्टि ये ऑप्शन मिल जाता है। ये सीधा ही यहाँ पर ओपन भी हो चुका था जो मैंने आपको बताया था, लेकिन आप यहाँ से देख सकते हैं कक्षावार कुल मासिक कार्य दिवस प्रविष्टि, यानी कि हर महीने के जो कार्य दिवस होते हैं उनकी प्रविष्टि आपको करनी होती है, तभी आप यहाँ पर स्टूडेंट की जो मासिक उपस्थिति उसकी एंट्री कर पाएंगे। तो इसी ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब देखिए जैसे आपने क्लिक किया तो यहाँ पर आपके सामने ये ऑप्शन खुल चुका है। यहाँ पर देखिए class wise monthly total working days entry है। यहाँ पर सबसे पहले आपको सेशन सेलेक्ट करना है। यहाँ पर नीचे नोट देखें तो मीटिंग की संख्या नहीं भरे, कार्य दिवस भरे, यानी कि यहाँ पर जो आप उपस्थिति लेते हैं उसमें कार्य दिवस की एंट्री करनी है, ना कि उसकी मीटिंग, यानी कि डबल करके हम रजिस्टर में करते हैं, लेकिन यहाँ पर कार्य दिवस की एंट्री करनी है और आधे दिन एक पारी को भी पूरा दिवस आपको मानना है। जैसे मान लीजिए हो सकता है आपके आधा दिन विद्यालय चला हो तो आप उसको पूरा दिन मान के ही यहाँ पर एंट्री करें। अब यहाँ पर सेशन सेलेक्ट कर ले, जैसे तेईस चौबीस की हम बात कर रहे थे तो यहाँ पर सौ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप सौ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नीचे आपके सामने जितने भी कक्षाएं हैं वो सौ हो जाती हैं और मई से अप्रैल तक की आपको यहाँ पर इनकी एंट्री करनी है। मई में कितने कार्य दिवस रहे, यानी कि स्टूडेंटों के कितने कार्य दिवस रहे, जून है, जुलाई है, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, पूरे यहाँ पर सभी कार्य दिवस की एंट्री आपको करनी है। देखिए अभी हमने यहाँ पर अप्रैल की एंट्री नहीं की थी तो देखिए वहाँ पर इसकी एंट्री भी हम नहीं कर पा रहे थे। जैसे आप यहाँ पर एंट्री कर लेंगे तो आपको वहाँ पर एंट्री करनी हो किस प्रकार करनी है, यहाँ पर कार्य दिवस की एंट्री आपको कर लेनी है। इसके बाद आपको स्टूडेंट की जो उपस्थिति दर्ज करनी है तो कैसे करनी है, तो देखिए यहाँ पर जैसे आप इसको एंट्री करेंगे तो यहाँ पर इन सबको एंट्री करके आपको सबमिट कर देना है। तो यहाँ पर ये सब डिटेल्स जो है जो है सेव हो जाती हैं, यहाँ पर ये फीड हो जाती हैं। यहाँ पर आपको जो स्टूडेंट की मासिक उपस्थिति प्रविष्टि करनी थी तो यहाँ पर मास, विद्यार्थी मासिक उपस्थिति प्रविष्टि पर आपको क्लिक कर देना है। तो देखिए जैसे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर मैंने सेशन, क्लास और सेक्शन सेलेक्ट कर लिया है। मंथ यहाँ पर जो अभी मैंने अप्रैल की एंट्री नहीं की है, जैसे मान लीजिए मैंने मार्च की एंट्री कर दी है तो मार्च की हम बात कर लेते हैं। उपस्थिति दर्ज करे पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर देखिए तो जो मार्च की हमने एंट्री की है तो उसके कुल मासिक कार्य दिवस आ चुके हैं। यहाँ पर देखेंगे आप तो वहाँ पर हमने जो मासिक कार्य दिवस की एंट्री की थी विद्यालय वाले ऑप्शन में वो यहाँ पर ऑटोमेटिक आ चुके हैं। अब आपको यहाँ पर कुल मासिक उपस्थिति दर्ज करनी है। यहाँ पर ध्यान दें कि यहाँ पर मासिक कार्य दिवस से ज़्यादा कुल मासिक उपस्थिति नहीं होनी चाहिए, यानी कि मासिक कार्य दिवस तेईस है तो मासिक उपस्थिति तेईस या तेईस से कम होनी चाहिए। तेईस से ज़्यादा आप फिल करेंगे तो यहाँ पर एरर आ जाएगा, आप यहाँ पर एंट्री सेव नहीं होंगे। तो जो भी स्टूडेंट है उन सबके यहाँ पर जो मार्च महीना आपने खोला है तो उसके सभी मासिक उपस्थिति दर्ज करके आपको नीचे सेव का ऑप्शन मिल जाता है, सेव कर देना है। तो इसी प्रकार आपको जो यहाँ पर अन्य महीने हैं, देखिए यहाँ पर जितने भी महीने हैं आपको मई से अप्रैल तक जो सेशन चलता है उसके सभी मंथ की सभी स्टूडेंट की यहाँ पर उपस्थिति दर्ज करनी है। तो यहाँ पर दो कार्य आपको करने हैं। पहला कार्य विद्यालय वाले ऑप्शन में जाकर आपको मासिक कार्य दिवस की एंट्री करनी है और उसके बाद आपको जो स्टूडेंट है उनकी प्रत्येक महीने की जो उपस्थिति है वो मासिक उपस्थिति उसकी प्रविष्टि करनी है। तो इस प्रकार साथियों आप यहाँ पर बड़े ही आसान तरीके से जो स्टूडेंट की मासिक कार्य दिवस हैं या उनकी मासिक उपस्थिति है वो किस प्रकार एंट्री करेंगे उसकी पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको इस वीडियो में देने का प्रयास किया। आप जैसे यहाँ पर एंट्री करेंगे तो जो रिजल्ट्स हैं जिसमें मार्कशीट जो ग्रीन शीट आप प्राप्त करेंगे स्टूडेंट की कक्षा तीन चार छः सात नौ ग्यारह जो हैं उनके मार्कशीट में आपको अटेंडेंस उपस्थिति जो है नज़र आने लगेगी। तो यहाँ पर आप एंट्री करते हैं, वहाँ पर आपको शो हो जाएगी। तो ये एंट्री करना ज़रूरी है। तो आपको हमारी जानकारी कैसी लगी, जानकारी अच्छी लगी तो लाइक शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर ज़रूर क्लिक करें, क्योंकि ऐसी लेटेस्ट जानकारी मैं आपको लगातार देता रहता हूँ। धन्यवाद साथियों, फिर मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।